Hello everyone, मैं शेखर मधुकर स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel S M English classes पर। फ्रेंड्स, आज हमारा the Hindu newspaper series का सेशन नंबर 64 होने वाला है and we have already covered 63 sessions. तिरसठ सेशंस अब तक हमने कंप्लीट कर लिए हैं और आज है हमारा सेशन नंबर 64। उम्मीद करता हूं कि आपको पिछले सभी सेशंस पसंद आए होंगे। जो भी फ्रेंड्स हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, मैं उन सभी लोगों को बताना चाहूँगा कि पर डे हम the Hindu newspaper से एक आर्टिकल को डिस्कस करते हैं और उस आर्टिकल में आए हुए सभी वर्ड्स को हम डेप्थ में समझते हुए चलते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो इस सेशन में भी मैंने जो इम्पोर्टेंट वर्ड्स हैं उनको हाईलाइट किया हुआ है, जैसे कि मैं हमेशा करता हुआ आया हूँ। आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली, बहुत ही अच्छी तरीके से आप इस सेशन को समझेंगे और जानेंगे कि आखिर the Hindu newspaper या फिर किसी भी English newspaper को किस तरीके से रीड किया जाता है, किस तरीके से अंडरस्टैंड किया जाता है। चलिए फ्रेंड्स, और ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए आगे चलते हैं और देखते हैं कि आखिर इस सेशन में क्या है। तो सबसे पहले हम पढ़ने का काम करेंगे हेडलाइन को, और हेडलाइन में लिखा हुआ है इन their father's footsteps. तो सबसे पहले आपको समझना होगा इस फुटस्टेप को। तो फ्रेंड्स, फुटस्टेप का मतलब होता है नक्शे कदम, पद चिन्ह, पैरों के कदम, यानी कि नक्शे कदम। जब आप किसी को फॉलो करते हैं तो तब आप यूज करते हैं कि I will follow my father's footsteps, यानी कि मैं अपने पिताजी के नक्शे कदम पर चलूंगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस हेडलाइन का मतलब क्या है, in their father's footsteps. Actual में फ्रेंड्स ये जो सेशन है वो रिलेटेड है इन दो, जो आप देख रहे हो दो डॉटर्स हैं ये, और ये इनके पिताजी हैं। तो इन दोनों गर्ल्स के लिए पजेसिव यूज किया गया है कि अपने पिताजी के नक्शे कदम पर। ठीक है फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि ये हेडलाइन आपको समझ में आ गई होगी। चलते हैं आगे और देखते हैं कि आखिर इस सेशन में आपके लिए क्या है। देखिए, पढ़ने का काम करते हैं। अनटिल लास्ट मंथ, अगर हम पिछले महीने तक की बात करें, अनटिल लास्ट मंथ सिस्टर्स, दो सिस्टर्स हैं इसलिए सिस्टर में एस लगा है, प्लूरल इसको बनाया गया है। Sisters R Anamika and R Anjali were proud. अब ये जो दोनों बहनें हैं, दोनों सिस्टर्स हैं, इनका नाम है एक का अनामिका और दूसरी का नाम है अंजलि। वर प्राउड, ये काफ़ी प्राउड थे, दैट कि वो मतलब इतने प्राउड थे कि they had, they had pursued electrical engineering, क्योंकि उन्होंने परस्यू किया था। परस्यू का मतलब किसी चीज़ को करना। आप जब कोई डिग्री, मतलब डिग्री आप कर रहे हो तो तब आप यूज़ कर सकते हैं, आप किसी कोर्स को कर रहे हो तब आप करने के सेंस में इस वर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे मैं यूज़ कर सकता हूँ कि अगर मुझे कहना है कि मैं एमए कर रहा हूँ तो then I will say I am doing M A या फिर I am pursuing M A, तो both the sentences are equally correct. ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए समझिए, अनटिल लास्ट मंथ, पिछले महीने तक की अगर हम बात करें, sisters R Anamika and R Anjali were proud, ये दोनों प्राउड थे। दैट कंजंक्शन आगे के सेंटेंस को जोड़ने का काम करता है। वो दोनों क्या थे, प्राउड थे दैट दे हैड, मतलब दे हैड परस्यूड, उन्होंने परस्यू किया था किसको, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग को, यानी कि दोनों ने किया था क्या, electri-, electrical engineering from reputed institutions, from reputed institutions. Institutions का मतलब होता है संस्थान, और रेप्यूटेड का मतलब होता है ये एक एडजेक्टिव का काम कर रहा है, इंस्टीट्यूशंस को क्वालिफाई कर रहा है। इंस्टीट्यूशंस तो नाउन हो गए, लेकिन कैसे इंस्टीट्यूशन से किया था उन्होंने, जो कि रेप्यूटेड थे, जिनकी कोई रेपुटेशन थी, समझ रहे हो। तो आपको समझ में आ गया होगा कि पिछले महीने तक की अगर बात करें तो सिस्टर जो आर अनामिका है और आर अंजलि है, वो दोनों ही बहनें क्या थी, प्राउड थी। वो इसलिए प्राउड थी क्योंकि they had pursued electrical engineering, क्योंकि नहीं उन दोनों ने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग को किया था फ्रॉम रेपुटेड इंस्टीट्यूशंस। ठीक है, हर कोई प्राउड होता है जब आप, अ, मतलब कोई अच्छे संस्थान से, अच्छे इंस्टीट्यूशन से पढ़ाई कर रहे हो तो। चलिए फ्रेंड आगे देखते हैं। जस्ट लाइक देयर फादर, अपने पिता की तरह, ठीक अपने पिता की तरह वो भी बहुत प्राउड थे इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग करके एक मतलब जो रेपुटेड इंस्टीट्यूशंस थे उनसे। जस्ट लाइक देयर फादर, अपने पिता की तरह ही, एंड सीनियर आईएएस ऑफिसर, समझ रहे हो, यानी कि उनके पिता जो थे वो क्या थे, सीनियर आईएएस ऑफिसर। एंड जो आप देख रहे हो ना वो उनके लिए, यानी कि पिताजी के लिए, just like their father and, यानी कि वो ही जो पिताजी थे वही क्या थे, सीनियर आईएएस ऑफिसर, जिनका नाम था, जिनका नाम है रमेश चंद मीणा। ठीक है, मीणा इनका सम-, सरनेम है और रमेश चंद इनका नाम है। तो अपने पिताजी की तरह जो कि एक आईएएस ऑफिसर है उनकी तरह ही वो मतलब काफ़ी प्राउड थे रेपुटेड रेपुटेड इंस्टीट्यूशन से अपनी इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग करने के बाद। ठीक है, just like their father senior IAS officer Ramesh Chand Meena did, जैसे कि उन्होंने किया था ड्यूरिंग हिज कॉलेज ईयर्स, अपने कॉलेज वाले दिनों में या फिर अपने कॉलेज वाले सालों में। ये पैराग्राफ यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, अब चलते हैं आगे। देखिए आगे देखिए, बट लेकिन, यहाँ पर एक कंजंक्शन का यूज़ किया है, एक कंजंक्शन यहाँ पर यूज़ किया है, बट लेकिन व्हेन दी यूपीएससी डिक्लेयर्ड, अब आपको पता है कि यूपीएससी ने हाल ही में अपना मतलब रिजल्ट अनाउंस किया है, तो व्हेन द यूपीएससी डिक्लेयर्ड रिजल्ट्स, जब यूपीएससी ने, यहाँ पर यूपीएससी सब्जेक्ट हो गया, व्हेन कंजंक्शन है, बट भी कंजंक्शन है, when the UPSC declared results, जब यूपीएससी ने क्या किया, अपने रिजल्ट्स को डिक्लेयर किया, आ फ्यू डेज एगो, कुछ दिन पहले, दे रियलाइज्ड, तब उनको क्या हुआ, एहसास हुआ। दे यहाँ पर यूज कर रहे हैं इन दोनों डॉटर्स के लिए। दे रियलाइज्ड, रियलाइज का मतलब किसी चीज़ को एहसास करना। तो दे रियलाइज्ड, उनको एहसास हुआ दैट कि they would soon follow their father, तो उनको ये एहसास हुआ कि वे जल्दी ही अपने पिताजी को फॉलो करेंगी in his career choice too, यानी कि उनके जो, जैसे कि उन्होंने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग तो की थी और अपने मतलब अपना जो करियर है उसमें भी अपने पिताजी के करियर को ही वो फॉलो करेंगी, ऐसा उनको एहसास हुआ। ठीक है फ्रेंड्स, ये था आपका पैराग्राफ, यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। अब बात करते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ की। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। एक बात और मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ, मैं कोशिश करूँगा कि आपका रिप्लाई करूँ और उसका आंसर भी करूँ। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आगे लिखा है कि 29 ईयर ओल्ड अनामिका, अब यहाँ पर इनकी एज की बात की जा रही है कि 29 ईयर ओल्ड अनामिका, जो अनामिका है जिनकी उम्र है 29 ईयर ओल्ड, यानी कि 29 साल वाली जो अनामिका है। एक बात यहाँ से मैं आपको बताना चाहूँगा कि ईयर में एस कब लगाना है कब नहीं लगाना। जैसे मैं अपनी एज की बात करूँ, जैसे मैं कहूँ कि I am, मैं, मैं एक सेंटेंस यहाँ पर लिख रहा हूँ आपके लिए, I am 23 years old. Suppose कर लो एक सेंटेंस मैंने यहाँ पर लिखा I am 23 years old, मैं 23 साल का हूँ, मैं से मैंने ये सेंटेंस लिखा। लेकिन अगर मैं इसको दूसरे तरीके से कहना चाहूँ, पीछे कोई नाउन में अगर ले लूँ कि I am, I am a 23 year old person, तो यहाँ पर आपने क्या किया, पर्सन को पीछे ले लिया और उसके लिए यहाँ पर आगे क्या लगाया, आ लगाया। तो यहाँ पर जो 23 ईयर ओल्ड ये एक एडजेक्टिव बन जाता है जो कि पर्सन को क्वालिफाई कर रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, पर्सन नाउन है, तो जब किसी नाउन को क्वालिफाई करने वाला ये जो एडजेक्टिव है तो आप सभी को पता होगा कि एडजेक्टिव में आप कभी भी एस या ई एस का यूज़ नहीं करते। यही कारण है, यही सिचुएशन है, यहाँ पर एस एस का प्रयोग नहीं किया जाता। I hope कि आपको समझ में आया होगा। देखिए 29 ईयर ओल्ड अनामिका, तो अनामिका यहाँ पर नाउन है, 29 ईयर की जो अनामिका है एंड 26 ईयर ओल्ड अंजलि, और 26 साल की जो अंजलि है, दोनों की बात की जा रही है। हु सिक्योर्ड, जिन्होंने सिक्योर किया यानी कि ऑब्टेन किया। सिक्योर का मतलब यहाँ पर गेन करना या फिर ऑब्टेन करना होता है, यानी कि प्राप्त करना या फिर मैं कह सकता हूँ हासिल करना, ऑब्टेन करना, O B T A I A N, obtain करना या फिर गेन करना। तो 29 ईयर ओल्ड की जो अनामिका है और 26 यानी कि 26 ईयर ओल्ड की जो अंजलि है, दोनों ने क्या किया, हु सिक्योर्ड, जिन्होंने हासिल किया ऑल इंडिया रैंक, यानी कि पूरे इंडिया की अगर रैंक देखी जाए तो उनमें उन्होंने हासिल किया 116, 116 एंड 494 रिस्पेक्टिवली, यानी कि अलग-अलग उनकी रैंक दी गई है, यानी कि रिस्पेक्टिवली का मतलब होता है अलग-अलग, सेपरेटली। तो एक की जो रैंक थी वो थी 116 और दूसरी वाली की जो रैंक थी वो थी वन हंड्रेड, सॉरी, फोर हंड्रेड नाइनटीन फोर, फोर हंड्रेड नाइन्टी फोर, चार सौ चौरानवे। अब देखिए ये कैसे पता चले कि किसकी पहले है, तो आप एक बात को समझिएगा कि जिसका नाम का, जिसके नाम का जिक्र पहले किया है उसकी रैंक पहले वाली है और जिसके नाम का जिक्र बाद में किया है उसकी रैंक दूसरी वाली है। तो अनामिका की जो रैंक है वो है 116 और अंजलि की जो रैंक है वो है 494 रिस्पेक्टिवली, अलग-अलग। ठीक है, अब इन लोगों के बारे में क्या बोला जा रहा है कि जो, अ, 29 ईयर ओल्ड की जो अनामिका है और 26 साल की जो अना, जो अंजलि है, उन्होंने, जिन्होंने मतलब हासिल किया था ये जो रैंक अलग-अलग, जिन लोगों ने ये इन दोनों जो हासिल की जो रैंक, उनके पास में क्या है, हैव अनदर थिंग, उनके पास में एक और common, have another thing in common. In common का मतलब मैं आपको समझा दूं, इन कॉमन का मतलब होता है सिमिलर, यानी कि उन्होंने देखिए, अ, मतलब अपनी जो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग है वो साथ-साथ की, एक ही कॉलेज में वो पढ़ी, एक ही इंस्टीट्यूशन से वो पढ़ी। और एक बात और उनमें कॉमन है कि have another thing in common to, वो कौन सी बात है आगे देखिए, वो एक बात और कॉमन है कि बोथ सिक्योर्ड, समझ रहे हो, बोथ सिक्योर्ड मतलब बोथ ऑब्टेन, प्राप्त कर लिया, गेन कर लिया, बोथ सिक्योर्ड एडमिशन, दोनों को एडमिशन मिल गया into the Indian Institute of Management I I M in Ahmedabad. तो अहमदाबाद का एक कॉलेज है जिसको आप बोलते हैं Indian Institute of Management, short में आप कहते हैं I M, I I M. तो इन दोनों को क्या हुआ, इन दोनों को इस इंस्टीट्यूशन में, इस इंस्टीट्यूट में दोनों को एडमिशन मिल गया। तो ये कॉमन बात भी उनके साथ में हुई। समझ रहे फ्रेंड्स, ये उम्मीद करता हूं कि आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा। अगर आपको फिर भी, मैं आपसे बार-बार एम्फेसाइज कर रहा हूं कि अगर आपको कोई भी दिक्कत होती है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं, मैं उसको सॉर्ट आउट करने की पूरी कोशिश करूंगा। अब देखिए आगे की कहानी क्या है। इट सो हैपेंड, अब ऐसा हुआ, इट सो हैपेंड ऐसा हुआ था दैट कि both of them, both of them यानी कि दोनों ने, दोनों जो डॉटर्स हैं, इट सो हैपेंड ऐसा हुआ कि दोनों ने क्या कर दिया, both of them left their jobs, उन्होंने अपनी अपनी जॉब्स भी छोड़ दी इन प्राइवेट कंपनीज, यानी कि प्राइवेट कंपनीज में जो उनकी जॉब्स थी वो भी उन्होंने छोड़ दी for the very same reason, यानी कि for the very same reason यानी कि एक ही सेम रीजन की वजह से उन्होंने अपनी जो प्राइवेट कंपनीज में जॉब्स थी वो भी क्विट कर दी, छोड़ दी, लेफ्ट कर दी। ठीक है फ्रेंड्स, आगे देखिए, बोथ ऑफ अस रियलाइज्ड, अब देखिए ये स्टेटमेंट उनका ही होगा। अब देखिए बोथ ऑफ अस, अस जहाँ पर यूज कर रहे हैं तो इसका मतलब वो दोनों ही कुछ बोल रही होंगी। बोथ ऑफ अस रियलाइज्ड, हम दोनों को एहसास हुआ दैट कि there was no social, there was no social impact. Impact का मतलब कोई प्रभाव, तो वो कह रही हैं दोनों, बोथ ऑफ अस रियलाइज्ड, हम दोनों को एहसास हुआ कि there was no social impact, कोई भी सोशल मतलब सामाजिक, कोई भी सामाजिक प्रभाव नहीं हुआ on the lives of people, लोगों की जो ज़िंदगी है, लोगों की जो लाइफ्स हैं उन पर कोई भी, अ, मतलब प्रभाव नहीं हुआ, कोई भी इम्पैक्ट नहीं हुआ थ्रू आवर जॉब्स, हमारी जॉब्स के थ्रू, यानी कि हमारी जॉब्स के थ्रू जो आम लोग हैं उनकी लाइफ पर कोई भी प्रभाव नहीं हुआ, इसलिए हमने ये जॉब छोड़ी थी, ऐसा वो बताना चाह रही हैं। आगे देखिए, आगे देखिए क्या हुआ कि we wanted, we wanted, want की सेकेंड फॉर्म वांटेड, पास्ट के लिए सेंटेंस हुआ, वी यहाँ पर सब्जेक्ट है। We wanted to make the lives of people, we wanted to make the lives of people around us and people in the grass roots. People in the grass, people in the grass roots का मतलब क्या पता है? वो लोग जो कि कॉमन है। ग्रास रूट्स का मतलब, अ, ऑर्डिनरी पीपल, समझ रहे हो? People in the grass roots means people those who are common, those who are ordinary, समझ रहे हो? तो we wanted to make the lives of people around us, यानी कि हमारे आसपास जो लोग हैं उनकी लाइफ्स को, and people in the grass roots, और जो कॉमन लोग हैं, जो आम लोग हैं उनकी लाइफ्स को we wanted to make better, समझ रहे हो? ये बेटर की कनेक्टिविटी यहाँ से है। तो जो हमारे आसपास जो लोग हैं उनकी लाइफ्स को और जो आम लोग जो हैं, people in the grass roots, उनकी लाइफ्स को we wanted to make better, हम मतलब उनकी लाइफ्स को बेटर करना चाहते थे। एंड सो वी स्टार्टेड, और इसलिए, सो मतलब इसलिए, सो वी स्टार्टेड प्रिपेयरिंग, इसलिए हमने शुरू कर दिया, प्रिपेयरिंग मतलब तैयारी करना। So we started preparing for the services. अब यहाँ पर सर्विसेज का मतलब क्या है? देखो यूपीएससी के थ्रू जो मतलब एग्जाम्स होते हैं आईएएस पीसीएस के, ठीक है, सिविल सर्विसेज के, तो सिविल सर्विसेज की जगह उन्होंने यूज़ किया है सर्विसेज, सिर्फ सर्विसेज। इसलिए वो कह रहे हैं कि मतलब हमारी जॉब्स से कोई भी प्रभाव नहीं पड़ा आम लोगों की, आम लोगों की जो ज़िंदगियाँ हैं, सामाजिक जो, अ, मतलब सामाजिक कोई भी इम्पैक्ट नहीं आया और इसलिए हमने अपनी जॉब्स छोड़ दी। और वी वांटेड टू मतलब हम चाहते थे कि जो हमारे आसपास के जो लोग हैं और आम जो लोग हैं उनकी ज़िंदगी मतलब वो बेटर हो, इसलिए हमने शुरू कर दिया। We started preparing for the services, इसलिए हमने यानी कि सर्विसेज, सिविल सर्विसेज की तैयारी करना शुरू कर दिया। Says Miss Anamika, says Miss Anamika, ये सारी बात बताई अनामिका ने।
ठीक है फ्रेंड्स, चलिए आगे चलते हैं। आगे देखिए, बहुत ही कमाल का ये मतलब सेशन है, बहुत ही ज़बरदस्त ये आज का आर्टिकल है, बहुत ही मोटिवेशनल ये आर्टिकल है कि समाज के लिए ये दोनों बहनें कितनी डेडिकेटेड हैं, समझ सकते हो। तो आपको और मुझे, हम सभी को ऐसे कार्य करते रहने चाहिए। आप सिर्फ अपने लिए ना जिएं, लोगों के लिए जिएं, समाज के लिए जिएं। वही एक सच्चा हिंदुस्तानी, वही एक सच्चा इंसान कहलाता है। चलिए फ्रेंड्स आगे की बात करते हैं। द सिस्टर्स, यानी कि द क्यों लगाए, उन्हीं दो बहनों की बात की जा रही है। द सिस्टर्स यानी कि जो बहनें, जो दोनों बहनें थी, वेंट टू दिल्ली, वो दिल्ली चली गई। वेंट गो की सेकेंड फॉर्म, पास्ट का ये सेंटेंस हो गया। The sisters went to Delhi, वो दोनों सिस्टर्स दिल्ली चली गई इन 2017, 2017 में, to undertake coaching classes. Undertake मतलब लेना, ठीक है, कोचिंग क्लासेस लेने के लिए वो दिल्ली चली गई 2017 में। फॉर क्लियरिंग, किसके लिए क्लासेस ली उन्होंने? फॉर क्लियरिंग, फॉर क्लियरिंग, यहाँ पर आगे पता चल जाएगा, फॉर क्लियरिंग यूपीएससी एग्जामिनेशन। तो यूपीएससी का जो उनका एग्जामिनेशन था, जो यूपीएससी की परीक्षा थी, उसको मतलब उसको क्वालिफाई करने के लिए, उसकी, उसको क्लियर करने के लिए वो दिल्ली चली गई थी दोनों बहनें 2017 में। आगे देखिए, our father cleared his exam. अब देखिए वो दोनों ही बोल रही हैं, यहाँ पर अवर से आप समझ सकते हो कि ये जो स्टेटमेंट है वो या तो उनमें से एक का होगा या फिर दोनों कह रही होंगी, लेकिन दोनों के बारे में बोला जा रहा है। Our father cleared his exam, हमारे पिताजी ने ये जो मतलब एग्जाम था वो क्लियर किया था in his third attempt. Attempt मतलब प्रयास, तो हमारे पिताजी ने अपना जो एग्जाम था वो क्लियर किया था थर्ड अटेम्प्ट में, तीसरी बार, तीसरे प्रयास में। And he encouraged us, encourage का मतलब होता है किसी को हिम्मत देना, किसी को साहस देना, ठीक है, किसी का जोश बढ़ाना। And he encouraged us a lot, और उन्होंने क्या किया, हमारा मतलब हमारा जोश बढ़ाया, हमारी हिम्मत बढ़ाई, हमें साहस दी, हिम्मत दी। रिकॉल्स मिस अंजलि, रिकॉल का मतलब होता है किसी भी चीज़ जो पास्ट की, जो पास्ट की घटना है, पास्ट का इंसिडेंट है, उसको याद करना। तो रिकॉल किया किसने, मिस अंजलि ने। ठीक है फ्रेंड्स, आई होप कि यहाँ तक की कहानी आपको समझ में आई होगी। चलिए फ्रेंड्स समझते हैं। तो इस तरीके से आप NEWSPAPER पढ़ने की जो हैबिट है वो डेवलप कर सकते हैं। हमारे चैनल से आप जुड़े रहिए, डेली आपको आर्टिकल्स मिलते रहेंगे, सेशन आपको मिलते रहेंगे, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होने वाली, क्योंकि आपको पता है कि कॉम्प्रिहेंशन सिर्फ तैयार हो सकता है रीडिंग से। और रीडिंग आप रीडिंग वैसे तो आप किसी भी प्रकार की रीडिंग कर सकते हो, बुक से कर सकते हो, मैगजीन से कर सकते हो, ठीक है। और ज़्यादा अच्छा रहेगा कि आप the Hindu पढ़ने की आदत डालिए, जितनी जल्दी हो सके आप the Hindu पढ़ने की आदत डालिए, ये आप ये काफ़ी आपके लिए बेनिफिशियल होगा। आइए बात करते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ की, और नेक्स्ट पैराग्राफ का पहला वर्ड है ड्यूरिंग। तो ड्यूरिंग देयर प्रिपरेशंस, देयर मतलब अपनी जो तैयारी थी, उनकी जो तैयारी थी, किनकी, दोनों बहनों की।
ड्यूरिंग का मतलब के दौरान, तो ड्यूरिंग देयर प्रिपरेशंस, अपनी जो तैयारी थी उनके दौरान, the sisters, the sisters would, would sit. देखिए यहाँ पर जो वुड यूज किया जा रहा है ना फ्रेंड्स, वुड यहाँ पर यूज किया गया है यूज्ड टू के सेंस में, यूज्ड टू के सेंस में पास्ट की कोई हैबिट या फिर पास्ट का आपका कोई रूटीन रहा होगा, ठीक है। तो वुड का यूज आप यूज्ड टू के सेंस में भी कर लेते हो। तो ऐसा बताया जा रहा है कि ड्यूरिंग देयर प्रिपरेशंस, अपनी तैयारियों के दौरान, their sister, sorry the sister, दोनों जो बहनें थी, वुड सिट टुगेदर, वो दोनों एक साथ बैठ जाया करती थी, and correct each others papers, और एक दूसरे के जो पेपर्स होते हैं उनको करेक्ट वो किया करती थी। एंड देयर फादर, और उनके जो पिताजी थे, their father would clear their doubts, और उनके जो पिताजी थे वो उनके डाउट्स क्लियर किया करते थे। ठीक है फ्रेंड्स, ये यूज्ड टू के सेंस में वुड का यूज किया था। आगे की बात करते हैं। अब मिस्टर मीना, यानी कि जो उनके पिताजी हैं, उनका सरनेम यहाँ पर यूज किया गया है। Mister Meena could not have asked for more. Asked for का मतलब होता है यहाँ पर मांगना। अब जो मिस्टर मीना है, could not have asked for, वो कुछ ज़्यादा नहीं मांग सके, वो कुछ ज़्यादा नहीं चाह सके, कुछ ज़्यादा नहीं मांग सके। मोर तो आप समझ में होंगे ज़्यादा। तो Mister Meena could not have asked more, Mister Meena could not have asked for more, वो कुछ ज़्यादा नहीं मांग सके। एज, क्योंकि, क्योंकि बोथ हिज डॉटर्स, क्योंकि उनकी जो दोनों बेटियां थी, both his daughters cleared the exams together the same year, दोनों बहनों ने एक साथ एक ही साल, द सेम ईयर मतलब एक ही साल, उन्होंने दोनों ने अपना एग्जाम्स, जो अपने अपने एग्जाम्स थे वो क्लियर कर लिए। तो और एक बाप को अपनी बेटियों से क्या चाहिए, समझ रहे फ्रेंड्स। तो वो कुछ और नहीं मांग सके क्योंकि उन दोनों बहनों ने एक साल, एक साल में ही दोनों ने एक साथ अपने जो एग्जाम्स थे यूपीएससी के वो क्लियर कर लिए। ठीक है फ्रेंड्स, आगे की बात करते हैं। मिस्टर मीना एन, देखिए यहाँ पर एक प्रिंटिंग मिस्टर, अ, जी, प्रिंटिंग मिस्टेक हुई है। यहाँ पर जो आप देख रहे हो ना alumni, A L U M N I, ये यहाँ पर एक्चुअल में प्लूरल है और इसका जो सिंगुलर होता है वो होता है alumnus, A L U M N U S, alumnus. ठीक है, एलमनस। अब ये एलमनस क्या होता है? Alumnus is a student who is, मतलब who use to study in a particular college और इन अ पर्टिकुलर स्कूल। किसी भी कॉलेज में जो पहले पढ़ता था, जो आप कह सकते हो आप फॉर्मर स्टूडेंट, एक पूर्व छात्र किसी कॉलेज का, किसी इंस्टीट्यूशन का, किसी भी कॉलेज का, किसी स्कूल का रहा होगा, तो आप उसको बोलते हैं एलमनस। क्या बोलते हैं? एलमनस। ये सिंगुलर है। लेकिन यहाँ पर जो दिया ना एलमनाई, वो प्लूरल है, जबकि यहाँ पर जो मीर, मिस्टर मीना है वो तो अकेले स्टूडेंट हैं, अकेले। और यहाँ पर आप समझ सकते हो एन का यूज़ किया है, तो एन के साथ में जो यूज़ हम करेंगे नाउन, वो सिंगुलर नाउन यूज़ करेंगे, और सिंगुलर नाउन होने के नाते आपको यूज़ करना चाहिए एलमनस। ठीक है, तो यहाँ पर ये प्रिंटिंग मिस्टेक हो गया है, आप इसको ज़रूर ठीक कीजिएगा, यहाँ से एरर भी बन जाता है। चलिए फ्रेंड्स, तो मिस्टर मीना एन एलमनस, मैं एलमनस पढ़ूंगा, ध्यान रखना। तो मिस्टर मीना जो कि एक एलमनस है, जो पूर्व छात्र है, an alumnus of IIT Delhi, IIT जो कॉलेज है दिल्ली का, वहाँ के पूर्व छात्र हैं। और वो क्या है, is the member secretary of sports development authority of Tamil Nadu. अब वो क्या है, यानी कि जो तमिलनाडु का जो स्पोर्ट्स डेवलपमेंट अथॉरिटी है वहाँ के क्या है वो, आ, वो है मेंबर सेक्रेटरी। ठीक है, तो वो एक मेंबर सेक्रेटरी हैं, एक सदस्य हैं सेक्रेटरी के, जो कि एक सेक्रेटरी हैं, और कहाँ के, स्पोर्ट्स डेवलपमेंट के, जो कि इस स्पोर्ट्स डेवलपमेंट अथॉरिटी के, और जो स्पोर्ट्स डेवलपमेंट अथॉरिटी है तमिलनाडु की। ठीक है, तो तमिलनाडु की जो स्पोर्ट्स डेवलपमेंट अथॉरिटी है वहाँ के वो मेंबर सेक्रेटरी हैं। ठीक है, और पहले वो एक उनके बारे में और एक बात बताई गई जो मैंने अभी अभी ऊपर जिक्र किया, जिसका वो एक एलमनस हैं दिल्ली आईआईटी के। ठीक है, आईआईटी दिल्ली जो कॉलेज है वहाँ के। अब ये लास्ट पैराग्राफ, ये लास्ट पैराग्राफ का हाफ ये अभी बाकी है, बचा हुआ है, then we will do it. चलिए शुरू करते हैं। मिस अनामिका, अब देखिए Miss Anamika completed her BTech. Miss Anamika जो है उन्होंने कंप्लीट की थी हर बीटेक, कंप्लीटेड यहाँ पर ये पास्ट यानी कि वर्ब की सेकेंड फॉर्म। तो Miss Anamika completed her BTech from National Institute of Technology in Tiruchi, समझ रहे हो। तो तिरुचि में एक नेशनल इंस्टीट्यूट है ऑफ टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी का, वहाँ से इन्होंने मिस्टर जो मिस अनामिका है, सॉरी मिस अनामिका ने अपनी बीटेक वहाँ से कंप्लीट की। And Miss Anjali completed her MTech, और मिस अंजलि ने अपनी एमटेक कंप्लीट की फ्रॉम आईआईटी मद्रास, आईआईटी मद्रास से। तो ये था फ्रेंड्स आज का सेशन। उम्मीद करता हूँ ये सेशन आपको अच्छा लगा होगा, बहुत सारे वर्ड्स भी आप इसमें से, आप में से सीख गए होंगे, बहुत कुछ आपको इसमें से सीखने को मिला होगा। ठीक है फ्रेंड्स, मिलेंगे अगली वीडियो में। Till then take care, bye and जय हिंद।